आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए Paper 1 Preparation पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इसमें आप आसानी से 75 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप एक स्मार्ट प्रिपरेशन को फॉलो करते हो। एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। इसमें हम कंप्लीट Paper 1 के Full Syllabus Video Lectures आपको देते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाने की मैं श्योरिटी देती हूँ। साथ ही Full Syllabus नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। Full Syllabus मॉक टेस्ट में आपको 60 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे दोनों लैंग्वेजेस में एंड इसमें से as it is questions exam में आते हैं। एंड ये मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो तो डेफिनेटली आप लोग एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर कर सकते हो। एंड साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको मिलते हैं previous year questions, most repeated questions and most expected questions. तो हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी ताकि रिवीजन के दौरान भी आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। ये सभी क्वेश्चंस रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करते हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आज ही इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, 2000 रुपए। एग्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी, ये कोर्स वैलिड रहेगा। एंड इसके फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए Global Online ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। कोर्स के ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो सिलेबस मिल जाएगा, सेपरेटली मेरे फोल्डर्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test और नोट्स भी मिल जाते हैं। ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है, डेफिनेटली 6 महीने के अंदर अंदर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में यही कोर्स मदद करेगा। सो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इस कोर्स की पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो।
मैंने आप लोगों को बताया था आज हम लोग इनिशिएटिव्स की बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इन्फ्लिबनेट की। इसका मतलब होता है information and library network centre. INFLIBNET क्या है? ये एक ऐसा सेंटर है जो कि रिसर्च से रिलेटेड जितने भी इनिशिएटिव्स हैं, जितनी भी वेबसाइट्स हैं, वेब पोर्टल्स हैं, ये उन सभी को मैनेज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसको मार्च 1991 में जो है इनिशिएट किया गया था यूजीसी के द्वारा। ठीक है, सो ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, information and library network centre. अब लाइब्रेरी से क्या मतलब है? लाइब्रेरी होता है जहाँ पे हम लोग बुक्स देख सकते हैं, पढ़ने जाते हैं। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे लाइब्रेरी का मतलब है कि जितनी भी हमारे रिसर्च से रिलेटेड चीज़ें होती हैं वो हम लोग इसकी लाइब्रेरी में जा करके देख सकते हैं। ठीक है, सो ये कोई वैसी लाइब्रेरी नहीं है कि कहीं पे आप लोगों को बिल्डिंग मिलेगी, ये ई लाइब्रेरी है। आप लोग इसको अपने मोबाइल में, अपने लैपटॉप में इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, सो इसका हेडक्वार्टर है गुजरात यूनिवर्सिटी कैंपस अहमदाबाद में। इसको जनरली एस्टैब्लिश किया गया था 1996 में, लेकिन यहाँ पे बोला गया है Yashpal committee worked out the details and 1991 में इन्फ्लिबनेट को यूजीसी के द्वारा इनिशिएट किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं कुछ ओपन एक्सेस इनिशिएटिव्स की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपन एक्सेस का मतलब होता है जो कि सभी के लिए ओपन है, सब लोग, एक्सेस का मतलब होता है यूज करना, सब लोग इसको यूज कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। ओपन का मतलब ये होता है कि सबके लिए ओपन है, ठीक है। सबसे पहला आता है शोध गंगा। शोध गंगा में क्या है, जितने भी इंडियन थीसिस और डिसर्टेशन है उन सभी का रिकॉर्ड यहाँ पे आपको मिल सकता है, ठीक है। अब जैसे आप लोग पीएचडी में एडमिशन लोगे तो आप लोगों को रिसर्च करना कंपलसरी है, ठीक है। सो रिसर्च करते समय आप लोग जो भी थीसिस लिखते हो उन सब चीज़ों को शोध गंगा पे अपलोड किया जाता है। इससे क्या बेनिफिट होता है, इसका बेनिफिट ये है कि जो फ्यूचर रिसर्चर्स हैं, ठीक है, हमारे जो फ्यूचर रिसर्चर्स हैं उन लोगों को अगर उस पर्टिकुलर टॉपिक पर रिसर्च करनी है या पुरानी फाइंडिंग्स को ढूंढना है तो उनको गूगल पे जा करके या फिर दूसरी लाइब्रेरीज में जा करके थीसिस ढूंढनी नहीं पड़ेगी। वो हर एक चीज़ को शोध गंगा में बहुत ईजिली एंड बहुत कम टाइम में एक्सेस कर सकते हैं। यानी कि आप लोग शोध गंगा में जाओगे, वहाँ पे जाकर के जो भी आपका टॉपिक है, जो भी आपका रिसर्च का प्रॉब्लम है उसको टाइप करोगे, उससे रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी थीसिस एंड डिसर्टेशन की वो आप लोगों को मिल जाएगी। नेक्स्ट आता है हमारे पास शोध गंगोत्री, ठीक है। सो गंगा कहाँ से निकली है, गंगा निकली है गंगोत्री से, तो इसीलिए इसका नाम रखा गया है शोध गंगोत्री। शोध का मतलब क्या होता है, शोध का मतलब ही होता है रिसर्च। शोध गंगा ये है जहां से आप लोग रिसर्च से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हो। गंगा जैसे नदी है बहती चलती है, वैसे थीसिस और डिसर्टेशन ऐड होते ही जाते हैं, ठीक है। Shodh Gangotri repository of Indian research in progress details, ठीक है, इसको हम बोल सकते हैं कि इसको मेंटेन किया गया है इन्फ्लिबनेट के द्वारा, which is an autonomous inter university centre of the University Grant Commission of India, ठीक है। So Shodh Ganga, sorry, Shodh Gangotri is a new initiative that complements Shodh Ganga, and Shodh Gangotri hosts synopsis of research topics submitted to the universities in India by research scholars for registering themselves for PhD program. ठीक है, सो जितने भी रिसर्चर्स होते हैं वो अपनी रिसर्च टॉपिक का जो सिनॉप्सिस एंटर करते हैं, ठीक है, आपके रिसर्च टॉपिक का जो सिनॉप्सिस या फिर इसको साइनॉप्सिस भी बोलते हैं, कुछ भी बोल सकते हो, वो एंटर करते हैं शोध गंगोत्री में। एंड कोई भी जा करके यहाँ पे इसके बारे में अगर देखना चाहता है तो वो लोग यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है विद्या मित्र। सो ये क्या है, ये ऑनलाइन लर्निंग पोर्टल है for all the e counter projects developed under NIMCIT, that is National Mission on Education through Information and Communication Technology. Next है विद्वान। सो विद्वान क्या है, ये एक डेटाबेस प्रोफाइल है। इसमें किसकी प्रोफाइल है, साइंटिस्ट की, एंड जितने भी फैकल्टी मेंबर्स हैं जो कि लीडिंग इंस्टीट्यूशंस जैसे आईआईटी, एनआईटीज, यहाँ पे जो बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस होते हैं आईआईएम की तरह, यहाँ पे जो भी फैकल्टी मेंबर्स काम करते हैं उन सभी की डिटेल्स यहाँ पे, उन सभी की जितनी थीसिस हैं उनकी डिटेल्स हैं, उनकी फाइंडिंग्स हैं, हम बोल सकते हैं उनकी प्रोफाइल्स यहाँ पे रिकॉर्ड की जाती है।
ठीक है। सो विद्वान का मतलब क्या होता है, बहुत इंटेलिजेंट लोग, इस तरह से आप लोग याद रख सकते हो। सो इंटेलिजेंट साइंटिस्ट भी होते हैं एंड लीडिंग इंस्टीट्यूशन जैसे आईआईटी, एनआईटी, एमआईटी, ठीक है, ये सब चीज़ों के जो भी फैकल्टी मेंबर्स होते हैं उन सब का रिकॉर्ड होता है यहाँ पे। आप लोगों को एक मैं आइडिया देती हूँ कि ये जितने भी नाम, ये जितने भी इनिशिएटिव्स के नाम मैं बता रही हूँ, आप लोग एक बार जा कर के गूगल पे इनको सर्च कीजिए, इनकी वेबसाइट्स पर जाकर देखिए। इससे क्या होगा, इससे अगर एग्जाम में आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन आएगा आप लोग इजीली रिकॉल कर सकते हो। जैसे कि आप लोग शोध गंगा में जाइए, वहाँ पे देखिए क्या क्या ऑप्शंस हैं, क्या क्या कर सकते हैं, थोड़ी बहुत डिटेल्स पढ़िए, सो that आप लोगों को एक इंटरफेस आप लोगों के माइंड में सेट हो जाए और आप लोग बहुत ईजिली इन चीज़ों को एक्सेस कर सको, ठीक है। नेक्स्ट है इंडकैट। सो ये क्या है, ये फ्री ऑनलाइन कैटलॉग है जिसमें कि books, thesis, serials of major university और इंस्टीट्यूशन लाइब्रेरी होते हैं, लेकिन ये सिर्फ इंडिया के बेसिस पे ही काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है ई शोध सिंधु। इसको दिसंबर 2015 में इनिशिएट किया गया था। ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, consortium of higher education electronic resources that provide access to e resources to universities, college, centrally funded technical institutions in India, ठीक है। इसको UGC Infonet that is information network digital library consortium भी बोला जाता है, राइट right? इसके साथ ही NLIST that is national library and information services, INDEST that is Indian national digital library in engineering sciences and technology, ये सब के नाम भी आप लोगों ने याद रखने हैं। इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है by MHRD and executed by INFLIBNET, ठीक है। सो एक और ट्रिक मैं आप लोगों को बताती हूँ कि कई बार क्या होता है, क्वेश्चन आता है एग्जाम में, आप लोगों को ऑप्शंस नहीं पता होते, तो अगर आप लोगों ने बाकी के नाम नहीं सुने होंगे, इनिशिएटिव्स की बात कर रही हूँ सिर्फ, तो जहाँ पे भी इन्फ्लिबनेट दिखे आप लोग उसको करेक्ट कर सकते हो, ठीक है। आईसीटी से रिलेटेड अगर इनिशिएटिव्स हैं तो इन्फ्लिबनेट पे करेक्ट कर सकते हो, क्योंकि मैक्सिमम जितने भी इनिशिएटिव्स हैं वो इन्फ्लिबनेट ही एग्जीक्यूट या हैंडल करता है, ठीक है। एंड वहां पे अगर इन्फ्लिबनेट नहीं होगा तो आप लोगों ने एमएचआरडी को करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है। सो ये एक ट्रिक है, कई बार चल भी जाती है, तो इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। नेक्स्ट है शोध शुद्धि, 1991 में इसको स्टार्ट किया गया था एमएचआरडी के द्वारा। It provide access to plagiarism detection software. And ये क्वेश्चन जो है एज इट इज क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जाएगा, इस चीज़ की मैं आपको गारंटी देती हूँ। एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि गवर्नमेंट के द्वारा जो आईसीटी से रिलेटेड इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है, ठीक है, जिसमें कि हम लोग प्लेगरिज्म को देख सकते हैं, या फिर ये बोला जाएगा कि जिसमें हम लोग अपनी थीसिस या फिर अपने रिसर्च टॉपिक या फिर अपने डॉक्यूमेंटेशन की डुप्लीकेसी को चेक कर सकते हैं, उस सॉफ्टवेयर का नाम क्या है, तो आप लोगों को सेलेक्ट करना है शोध शुद्धि, ठीक है। शोध का मतलब होता है रिसर्च, शुद्धि किसी चीज को शुद्ध करना, अगर तो उसमें डुप्लीकेसी है अगर तो डुप्लीकेट डेटा है तो वो शुद्ध नहीं होगा। तो शुद्धि का मतलब ये है कि डुप्लीकेट डेटा वहां पे नहीं होना चाहिए। Plagiarism detection software PDS, plagiarism का मतलब ही होता है डुप्लीकेसी, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए कि आ, किसी भी राइटर की एक बुक है, ठीक है, या फिर जैसे मान लेते हैं कि हम लोग जैसे Global Online पे आप लोगों को ये पीएचडी चैनल पे जो भी कंटेंट दे रहे हैं, एज इट इज़ कोई और भी है पर्सन जो कि as it is content provide करा रहा है, हमारा ही कंटेंट वो प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो प्लेगरिज्म होगा, हम उन पे केस भी कर सकते हैं। तो इसीलिए रिसर्च के समय पे कभी भी प्लेगरिज्म नहीं होना चाहिए, आप लोगों की जो थीसिस है वो कैंसिल भी हो सकती है, ठीक है। सो प्लेगरिज्म की बात जहां पे भी आती है आपने इसको याद रखना है, डुप्लीकेसी। अब जो चीज़ डुप्लीकेट है, जिस चीज़ में मिलावट है, तो वो शुद्ध नहीं हो सकती, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग यहाँ से याद रख सकते हो, ठीक है। सो ये थे हमारे आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स जो कि एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके साथ ही अब नेक्स्ट आता है एनलिस्ट। एनलिस्ट का मतलब है National Library and Information Service Infrastructure for Scholarly Content, ठीक है। ये भी एमएचआरडी का इनिशिएटिव है, इसमें आपने यही याद रखना है। Subscribers to all major e journals, e book across the world, पूरे जितने भी रिसर्चर्स हैं, फैकल्टी है कॉलेज के, स्टूडेंट्स हैं, जिनके भी ई बुक्स हैं, ई जर्नल्स हैं, आप लोग कुछ भी पूरे वर्ल्ड में एक्सेस कर सकते हो एन लिस्ट के थ्रू, ठीक है। नेक्स्ट आता है उच्चतर आविष्कार योजना, जिसको कि UAY के नाम से जाना जाता है। 6 अक्टूबर 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। इसका फोकस है, the scheme focuses on viable industry academic collaboration where industry shares a part of the cost research, ठीक है, to have outcome based research finding. इसकी एप्लीकेबिलिटी भी आपको पता होनी चाहिए, लेकिन ये इनिशिएटिव इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट इनिशिएटिव है जो कि इंपॉर्टेंट है, इम्प्रिंट, ठीक है। सो इम्प्रिंट जो है इसको नवंबर 2015 में लॉन्च किया गया था एंड ये क्या करता है, it challenges by translating knowledge into viable technology in 10 selected technology domain. So कौन से ये डोमेन है, ये इंपॉर्टेंट है। Health care, energy, sustainable habitat, nano technology hardware, water resources and river systems, advanced material, information and communication technology जो कि ICT जिसकी हम लोग इतनी देर से बात कर रहे हैं, manufacturing, security and defence and environmental science and climate change. So ये 10 टेक्नोलॉजी डोमेन्स है जहां पे इम्प्रिंट काम करता है, ठीक है।
Paper 1 के साथ साथ पेपर 2 प्रिपरेशन पर भी फोकस कीजिएगा। एग्जाम ओरिएंटेड वे में कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें आपको Full Syllabus नोट्स और एमसीक्यूज मिलेंगे।
इसमें आपको previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम देते हैं, जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये स्टडी मटेरियल ना सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई करने में आपको मदद करता है, बल्कि इसके बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। सो सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, इसमें से अपना पेपर टू सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए एंड गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको आज ही ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है बारह सौ अस्सी रुपये। एंड मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि जब तक एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता, इंटरव्यू क्लियर नहीं हो जाता, तब तक आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.